माननीय सुप्रीम कोर्ट के 11 अगस्त 2023 के फैसले के बाद से जहाँ सभी राज्यों में और केंद्रीय स्तर की जो शिक्षक भर्ती है, चाहे केवीएस की बात कर लीजिए, वो सभी माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ध्यान में रखते हुए ही भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ा रहे हैं और बीएड को वहाँ से प्रक्रिया में शामिल नहीं कर रहे हैं। यही मामला जब छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती से देखा गया तो वहाँ के जो डीएलएड अभ्यर्थी थे उन्होंने माननीय हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया, जहाँ पर माननीय हाईकोर्ट ने 11 अगस्त 2023 के फैसले को ध्यान में रखते हुए बीएड अभ्यर्थियों के काउंसलिंग प्रक्रिया पर रोक लगा दिया। बाकी के अन्य जो अभ्यर्थी थे यानी डीएलएड अभ्यर्थी, उनकी काउंसलिंग प्रक्रिया को जारी रखा। वहां का शिक्षा विभाग इतनी तेजी दिखाता है कि अगले दिन कट ऑफ जारी कर देता है बीएड को बाहर करते हुए। उसके बाद से बीएड वाले अभ्यर्थी माननीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाते हैं। वहां पर माननीय सुप्रीम कोर्ट बीच प्रक्रिया में किसी भी प्रोसेस को रोकने से इनकार कर देता है और बीएड अभ्यर्थियों को भी इस शिक्षक भर्ती में शामिल कराते हुए काउंसलिंग करने का आदेश देता है। साथ ही साथ उनके नियुक्ति पत्र पर यह मेंशन करने का माननीय सुप्रीम कोर्ट आदेश देती है कि इनका जो अभ्यर्थन होगा वो जो हाई कोर्ट से डिसाइड होगा उसके फैसले पर निर्भर होगा। अब ये जो मामला है हाई जो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया वह सिर्फ उनको काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल कराने तक दिया था। माननीय सुप्रीम कोर्ट ये डिसाइड नहीं कर रही है कि बीएड अभ्यर्थी पात्र होंगे या नहीं। ये पात्र जो होगा वो हाई कोर्ट से डिसाइड होगा, क्योंकि हाई कोर्ट में इससे संबंधित मामला पहले ही चल चुका है और वहां पर मेरिट पर डिसाइड करने की बात कही गई है। आप लोग अगर कोर्ट जजमेंट देखेंगे ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस सुप्रीम कोर्ट का, तो वो मेरिट पर ही डिसीजन दिया गया है और यही मेरिट पर डिसाइड हाई कोर्ट में होना बाकी है, जिसमें चार हफ्ते का समय दिया गया था राज्य सरकार और एजुकेशन डिपार्टमेंट को अपना आंसर काउंटर फाइल करने के संदर्भ में। डीएलएड अभ्यर्थियों का ये दावा है कि इस शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में हमने पहले ही 28 जून 2018 के उस गजट नोटिफिकेशन को चैलेंज किया था, जब ये पूरी भर्ती प्रक्रिया पहले से ही एक तरीके से सब्जेक्ट टू रिट पिटिशन थी। ये डीएलएड अभ्यर्थियों का दावा है। जब पहले से ही सब्जेक्ट टू रिट पिटिशन थी तो फिर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जब फैसला दे दिया तो फिर उसके अनुरूप भर्ती प्रक्रिया चलानी चाहिए। इसको लेकर के दो दिन से वहां पर जो डीपीआई है एजुकेशन डिपार्टमेंट, जहां से पूरी भर्ती प्रक्रिया आगे प्रोसीड हो रही है बीएड अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में शामिल कराते हुए, उन वहां पर अभ्यर्थी लगातार धरना प्रदर्शन दे रहे हैं, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जब अपना जजमेंट दिया उसके एक दो दिन बाद फिर बीएड अभ्यर्थियों को शामिल कराते हुए कट ऑफ और सभी चीज़ें प्रोसेस आगे बढ़ा दी गई। यहाँ पर डीएलएड अभ्यर्थियों का दावा यह है कि राज्य सरकार यहाँ पर थोड़ी सी राजनीति कर रही है। अगर वह जब तक हाईकोर्ट से मामला डिसाइड नहीं हो जाता तब तक एटलीस्ट वेट कर ले, क्योंकि अगर बीएड अभ्यर्थियों के फेवर में फैसला आता है तब तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन मान लीजिए हाईकोर्ट बीएड के अगेंस्ट में फैसला दे देती है तो उस कंडीशन में राज्य सरकार के लिए भी मुश्किल हो जाएगा कि जो नियुक्ति पत्र पा चुके हैं उनको सिस्टम से बाहर करना। तो फिर आपको पता है कि इतने जो प्रक्रियाएं चल रही हैं उसको एक दो महीना होल्ड करने से कोई बहुत ज़्यादा किसी का नुकसान नहीं होगा। तो यहाँ पर जो बीएड वाले अभ्यर्थी हैं वो ये डिमांड कर रहे हैं कि प्रक्रिया अपने नियत समय से तो होनी चाहिए, और डीएलएड वाले जो अभ्यर्थी हैं वो ये डिमांड कर रहे हैं कि भर्ती प्रक्रिया एक दो महीना और लेट हो जाएगी तो बहुत कुछ नहीं बदल जाएगा। इतने सालों से जब यहाँ पर बेरोजगार थे तो एक दो महीना और बेरोजगार रह लेंगे, लेकिन एक बार जब हाईकोर्ट से डिसाइड हो जाए उसके बाद ही राज्य सरकार इसको लेकर के आगे प्रोसीड हो। इसको लेकर के दो दिन से डीपीआई पर वहाँ पर लगातार धरना प्रदर्शन चल रहा है, लगातार मीडिया की कवरेज मिल रही है। और राज्य सरकार की अगर हम लोग बात करें एजुकेशन डिपार्टमेंट की, तो वहाँ पर साफ शब्दों में ये कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने हमें आदेशित किया है कि बीएड अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में शामिल करा जाए और उनके आदेशों का हम लोग पालन कर रहे हैं। यहाँ पर हाईकोर्ट से मामला डिसाइड होना है। सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन दिया है वो केवल इनको काउंसलिंग में शामिल कराने के लिए दिया है, इसलिए वहाँ का एजुकेशन डिपार्टमेंट इनको काउंसलिंग में शामिल करा रहा है। अभी वो पात्र हैं या नहीं वो हाईकोर्ट से डिसाइड होना है। हाईकोर्ट में मामला जब सुना जाएगा उसमें राज्य सरकार का पक्ष और जो, जो एनसीटी है उसका पक्ष सुना जाएगा। एनसीटी से पूछा जाएगा कि आपका क्या रुख है, तो उनका तो पहले ही गजट नोटिफिकेशन सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया है, जिनको जजमेंट को उन्होंने कोर्ट ऑर्डर को अपने वेबसाइट पर डाल दिया हुआ है। तो उनका तो रुख अभी तक के हिसाब से बिल्कुल स्पष्ट है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का वो पालन करने जा रहे हैं। बाकी राज्य सरकार की अगर हम लोग देखें तो राज्य सरकार हाईकोर्ट के आदेश पर बीएड को बाहर करते हुए काउंसलिंग का नोटिफिकेशन जारी करती है, और जब सुप्रीम कोर्ट फैसला देता है तो बीएड को शामिल कराते हुए नोटिफिकेशन जारी करने, मतलब कि राज्य सरकार आ, खुल करके किसी के भी पक्ष में नहीं है। अब देखना होगा कि जब मामला डिसाइड होगा तो क्या पूरा सिनेरियो रहने वाला है, क्योंकि ये जो छत्तीसगढ़ की शिक्षक भर्ती है पूरे देश भर के जो भर्तियां रनिंग में हैं उन पर इंपैक्ट डालेगी, और ये जो पूरा डिसीजन है और जो पूरा सिनेरियो छत्तीसगढ़ में चल रहा है वो जो क्लेरिफिकेशन एप्लीकेशन दायर किया गया उसमें भी महत्वपूर्ण रोल अदा करेगा। अब देखना होगा कि छत्तीसगढ़ में इस पूरे मामले को किस प्रकार से राज्य सरकार हैंडल करती है। क्या वो हाईकोर्ट के फैसले का वेट करेगी या फिर भर्ती प्रक्रिया जिस प्रकार से चल रही है उसी प्रकार से आगे प्रोसीड करती रहेगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।